तो मोबिलीटी की बात कर रहे थे किसकी बात कर रहे थे मोबिलीटी है ठीक है बहुत शांदार हमने वीडी का ड्रिफ्ट वेलाउसिटी का फॉर्मुला पढ़ लिया था कि कि ऑलेक्ट्रों ड्रिफ्ट होके कंड़क्टर में कैसे चलता है और कंड़क्टर क्रॉस अकर बैटरी कनेक्ट कर दें तो क्या होता है यह सारी बात हम कर चुके थे आज हम जहां पे हमारा डिसकेशन रुगा था लास्ट वीडियो में वहीं से बात शुरू करते हैं कि मोबिल का formula रख देते हो e e tau by m और नीचे e e से e cancel तो यह क्या आ गया e by m into tau e by m into tau तो यह है mobility of electron mobility of electron और यह बात में हम कर रहे थे कि अगर कोई और सा charge particle है कोई और सा charge particle है जिसका charge q है जिसका charge q है और mass m है तो यहां पर mobility क्या आ जाएगी चार्ज divided by mass into tau तो क्या था average relaxation time तो क्या था average relaxation time तो इसको तो क्या बोलतों को mobility of electron mobility of electron और अगर कोई particle है जिस particle का charge q है mass m है तो इस पार्टिकल की इस पार्टिकल की पार्टिकल पी या कुछ भी बोल दो इस पार्टिकल की जो मोबिलेटी होगी क्या होगी q divided by m चार्ज दिवाइड बाइड बाइड मास into tau तो overall मैं एक छोटा सा inference यहां पर क्या रिगाल सकता हूं इस डार्टिक परपोर्शनल टू चार्ज बाइड मास रेशियो जितना ज़्यादा चार्ज बाइड मास रेशियो होगा उतनी ज़्यादा ज़्यादा पार्टिकल इजी ली मूव कर पाएगा उतनी ज़्यादा अच्छे से मूव कर पाएगा बात समझे आगे कि जल्दी से लिख लो इस वाली बात को कि मोबिलिटी हाँ एक और बात मैं आपको बताओं कि मोबिलिटी एके इन्वर्स्टी प्रपोर्शनल जैसे लिखा है यहाँ पर कि मोबिलिटी एके इन्वर्स्टी प्रपोर्शनल है तो मैं आप वह बताना चाहता हूं कि यह आप ऐसे मत चेक करो इंडिविजुली वो ई पर डिपेंड नहीं करता देखो यहां पर ई गायब हो गया तो अगर कैपिटल ई भड़ता है तो वी डी उसी रेशियो में इंक्रीज कर जाता है वी डी के फर्मॉले में आता है ना वी डी इज एकोस टू ई ई टॉ बाइ एम तो अगर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड को डबल किया तो वी डी बी डबल हो जाएगी तो कि मिउं न सर्फ इंडिविजली इपर डीपेंड करता है न सिर्फ इंडिविजली वी डीपर डिपेंड करता इसको करता है वcem श्कूं जाँ अक्याइखका हैं उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा बास में जार्ब deposit को कि कि क्योंकि जिस रेशन में आप यी बढ़ाओगे वी डी बढ़ जाएगा ओवरॉल म्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा जल्दी से पॉस करके कॉपी कर लो कि अचर्श चाहर तो लिख लेना मुओ दो नोट डिपन मूओ दो डिपन दो डिपन दिविजली वन और एक और बात temperature पर mobility capacity depend करती है कि temperature increase करता है तो tau decrease होता है यह हम बात अभी कर चुके हैं इसे पहले वाली वीडियो में हम कर चुके हैं कि जैसे जैसे temperature increase करता है tau decrease करता है जैसे जैसे temperature increase करता है tau decrease करता है और tau का decrease करना आप समझ रहे हो VD का decrease होना temperature increase क्यों क्योंकि वह वीडी के डारगली प्रपोर्शनल है समझ में आए गया तो भ्यान से सुनो कि टैंप्रेचर बढ़ेगा रिलैस्टेशन टाइम डिक्रीज होगा और वीडी भी डिक्रीज होगा अगर कोई बच्चा समझना चाता है और वो मेरे से पूछता सर समझ में नहीं आया अगर मैं उसको आमने सामने पढ़ा रहा हो तो मेरे से पूछता कि स की टैंप्रेचर बढ़ता है तो थर्मल एंरजी बढ़ता है क्या बढ़ता है और वह जल्दी शे मूव करना चाता है और एकदम टक्रा जाता है ढ। बहुत ब्लाइसटी डिक्रीज करता है तो आपकी बाद इल्कूल सही ही कि temperature increase करना इसका मतलब उसके पास बहुत साधी energy आगी वो जल्दी से move करना चाहेगा लेकिन जल्दी के चक्कर में और टक्रा जाता है देर में move करता है आप इस बात को समझो बात समझ वे आगे कि तो VD decrease कर जाती है क्या decrease कर जाती है VD relaxation time dc कर गया VD decrease कर गे और VD decrease कर गे अगर अगर तो mobility decrease कर गई ये बात समझ कर आने चाहिए कि mobility temperature के इंवर्सी परपोश्चनल तरक के इंवर्सी परपोश्चनल मोबिलिटी temperature के इंवर्स ली परपोश्चनल ए टैंप्रेचर बढ़ा तो Mobility decrease करते . क्या आपको मेरी बावस समझे जल्दी से Copies कर$ तो मोबिलीटी इस इंवर्स्टी पर्पोर्शनल टू टैम्प्रेचर अगर मैं ऐसा बोल रहा हूं टैमप्रीचर और यह इनवर्स्टी प्रपोर्शनल टू कर बिल्कुल बोल सकते हो क्या दिक्कत है इन सबका कॉन्क्लूजन यह है कि ओवर्रॉल मॉबिलीटी डिक्रीज कर जाएगी और हमने साथ में यह दो बाते और समझ ली कि इसका मतलब वह टैम्ट्रेचर और प्रपोर्शनल और रिलेक्सेशन टाइम के डार्ट प्रपोर्शनल है यह पास कॉपी अम गॉइंट रॉप यह वाली बात में अगर आप कुछ लिखना चाहते हो तो लिख लो येस इस वाली पॉइंट से कि हाँ वो इलेक्ट्रिक फील्ड पे तो इंडिविजुली डिपेंड नहीं करती लेकिन मॉबिलीटी ड्रिफ्ट वेलॉस्टिटी के डार्टली प्रपोर्शनल है किपिंग अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कॉंस्टेंट होगी अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कॉंस्टेंट होगी तो मॉबिलीटी ड्रिफ्ट वेलॉस्टिटी के डार्टली प्रपोर्शनल है उम्मीद है आपको मेरी बाते समझ में आ रही होगी और अब मैं इसको रब करने जार हूँ झाल झाल जीह मेरी बात है derivation of electric current in conductor लेको जल्दी से the derivation of current in terms of drift velocity in terms of drift velocity और average velocity in terms of drift velocity और average velocity तो हम current का expression देखने जा रहे हैं यह हमारे derivation का नाम बात समझे आगे कि यह हमारे derivation का नाम है तो derivation शुरू करने से बहले हमें कुछ थोड़ी सी भूमी का हैं समझ लेनी चाहिए कि कैसे कैसे derivation शुरू होगा derivation में कौन कौन है तो दिहान से सुनों कि मान लो एक conductor है let us consider a conductor having a area of cross section मान लो कि यह कोई conductor है और इस conductor का जो area of cross section है मान लीजिए वो a meter square है और जो length है इसकी उसको मान लीजिए l तो इसका volume कितना हो जाएगा परभू a into l तो मेरी बात सुनो let us consider this conductor मेरे साथ साथ लीजिए लो consider this conductor of a area of cross section and length L सम्में आए गया let this conductor इस है इस मॉल एन इलेक्ट्रॉंस पर यूनिट वाल्यूम समझ में आया मतलब एक मिटर क्यूब में मान लेते हैं small and electrons है समझ में आया और इसके अंदर जो electrons होंगे अगर मान लो की ये low potential point है इदर low potential है इदर और ये है high potential point तो ये जो electron है ये इदर जाएगा और कितनी स्पीड से जाएगा drift velocity से जाएगा समझ में आया drift velocity से कुछ और discussions भी करूंगा मैं आप से भी ये कैसे wire में flow होता और button दबाते ही कैसे bulb on हो जाता है जब VD है तो उसको कुछ time लगना चाहिए जैसे हमने switch on किया तो यहां से electron चलके वहां जाए और फिर बल्बान हो इतना time लगना चाहिए और वो तो एकदम से अन हो जाते जैसे इंतजार में कि बस बटन अन हुआ और एकदम से चल पड़े तो यह सारे discussion करूंगा यह सारे सवाल बच्चे पूछते मैं इन सभी के बारे में बात करूंगा फिलाल आप यह समझो ठीक है is having a small n electrons per unit volume ठीक है तो अब एक बात सुनों टोटल नंबर ओफ लेक्ट्रांस कितने हो गया होंगे इस पूरे conductor में total number of electrons कितने हो गया होंगे अगर इसके per unit volume small n है तो भाया total volume में कितने हो जाएंगे total volume into small n समझ में नहीं आई बात अगर small n electrons per unit volume है तो पूरे conductor में कितने electrons हो जाएंगे small n into area into length मतलब वो volume लिखो और उसको small n से multiply कर दो बात समझ में आगे गया तो आपको total number of electrons मिल जाएंगे capital N total number of electrons will be equals to small n into a into L समझ में नहीं आई बात number of electrons per unit volume small n है number of electrons per unit volume कितने है small n into ओ स्वारी small n तो total volume कितना है बाबा total volume कितना है area of cross section into length तो क्या आजएगा total volume है क्या है यह total volume बात समझ में आगी कि नहीं आगी तो द्यान से सुनो अगर current इधर flow हो रहा है कि अगर electron इधर flow हो रहे है तो current कि इधर flow हो रहा होगा इधर और वो किन से flow हो रहा होगा सौर electrons की वज़ा से flow हो रहा होगा ठीक है समझ में आगी बात यह हाई potential है यह low potential है तो कुछ electric field भी होगी इधर से इधर की तरफ बात समझ आगी कि पोटेंशल difference भी होगा प्लस माइनस वी का ठीक है इस सब बाते आप और लिख देना कोई दिक्कत नहीं है सारी बाते करके mention कर दो ठीक है अब बात सुनो total number of electrons कितने हो गए small n into a into l total charge कितना हो जाएगा total charge capital q will be equals to total number of electrons into electronic charge total number of electrons into electronic charge समझ में आएगा तो capital n कौन है total number of electrons तो वो कितना है small n into a into l into e बात समझ में आगे गया तो यह हो गया total number of charge total amount of charge बात समझ में आगे गया और मान लो मान लो कि t time लग गया एक end से दूसरे end तक जाने में मान लो कितना time लग गया यहां से यहां तक जाने मान लो कितना time लग गया small t बात समझ में आगे की नहीं आगे if t time is taken by electrons to flow then current क्या बजात है total charge divided by total time तो कितना हो जाएगा small n into a into l into e divided by t l divided by t क्या होता है vd length divided by time आप सिर्फ l और t को देखो यहां पे जो लिखा है n a l e और divided by t तो यह l divided by जो t है न यह vd है length divided by time क्या होता है speed और कितनी speed से वो flow कर रहा है n a into v d e electronic charge तो current का formula क्या आगया n e a v d तो current का formula क्या आगया और क्या हो गया और क्या होता है यह vd तो current का formula क्या आगया और अगर आप यहां से वीडी को define करना चाहों तो वीडी को define कर लो current divided by n a e तो यहां से आपको vd का एक और expression मिल सकता है है जल्दी से लिखो इसको ए कौन है area of cross section है L कौन है length of conductor है small n कौन है number of electrons per unit volume capital n कौन है total number of electrons तो total charge क्या हो गया q तो total charge divided by total time t क्या है जितना time लगा तो total charge divided by total time क्या देगा आपको current देगा टोटल चार्ज की जगा क्या रिखा n a l into e n a l into e electronic charge है ठीक है तो क्या formula बन गया यह l by t को मैंने क्या लिख दिया vd length divided by time क्या होती है speed होती है length divided by time क्या होती है speed तो आपको क्या मिल गया n e a vd समझ में आए पॉस करके कॉपी करो मुझे रब करना है शाबाश जल्दी से कॉपी करो नेक्स्ट अगर मैं यहां पर थोड़ा spaces को इट्रलाइज करूं तो current divided by area current density होती है अगर आपने सुना हो मैंने सबसे शुरुआत नहीं बात कर ली थी current density जिसको हम जे से रिप्रेजेंट करते हैं किस से रिप्रेजेंट करते हैं जे से तो यहां से अगर आप current density भी लिखना चाहूं तो drift velocity आगई आपके पास क्या आगई drift velocity का एक और formula और अगर current divided by a हो इस वाल expression से देखो यहां पर तो current divided by area current density होता है आपको हमने पहले भी बताया कि current divided by area क्या होता है current density तो इस वाले expression से अगर आप देखो कि i equals to neavd था तो current के नीचे अगर मैं area ले आओं तो क्या current density बन जाएगा current density भी लिखना हमारे लिए बड़ी बात नहीं है उसका भी formula क्या हो जाएगा एन इवी डी एन इए अट जाएगा वी डी रह जाएगा current density बात समझ में आगे क्या current density शाबश क्या लिखा आपने current density अपने को अगर यहां पर थोड़ा सा और analysis करो तो इतना समझ में आता है यह फालत की बात है मैं लिखूँ फड़ावट से time waste करूं थोड़ा सा देख ले कि वी डी डी डारेगली प्रपोर्शनल होगा current के current जितना ज्यादा उतने drift velocity ज्यादा ठीक है current और वी डी जितना ज्यादा number of electrons per unit volume होंगे उतना ज्यादा टक करे होंगी समझ में है क्या उतना ज्यादा टक कर होंगी जितना ज्यादा number of electrons होंगे न उतना ज्यादा flow नहीं करेगा वी डी उतनी डिक्रीज कर जाएगी इंवर्स्टी प्रपोर्शनल है तो number of electrons per unit volume के इंवर्स्टी प्रपोर्शनल है एरिया के इंवर्स्टी प्रपोर्शनल है एरिया जितना ज्यादा होगा drift velocity उतनी कम हो जाएगी यह सारे conclusion लेख सकते हो आप इस से related समझ मे पहुच करके कॉपी करो पहुच करके कॉपी करो झाल कर दो छिए श्मधिश्डंट इंवर्स्टी ऑ्रपोर्शनल में वींवर्सकते हो एरिया प्रह करके कॉपी भटन्ख़्स मैं आपको कुछ सवाल कराता हूँ, देखो आपकी स्क्रीन टेक सवाल आएगा अभी, पढ़ो आप इसको पॉस करके पढ़ो सवाल को, मैं सवाल कराता हूँ हाँ मेन dew memorize पास्ट ठू अवायर, हीन तू मिनट्स अफ अग तक पास्ट्री वायर? इस थी हंड्रणड अम्पर क्या सवाल हूँ यह, पढ़ लिया का फालiron eBay cioè सवाल 2 मिनटी Л मिनटी तक कि उसक्राइट ह में थीच गोॉस क्य HU10 पहाँ ऑ फॉर टू मिनट्स फॉर टू मिनट्स करन्ट कितना पास हुआ 300 मिली एमपेर मतलब किसी वायर से अगर कि इस कंड़क्टर से कितना चार्ज फ्लो हो जाएगा किसी पर्टिक्लर पॉइंट से किसी पर्टिक्लर पॉइंट से अगर आई इतना था आई इतना था 300 मिली एंपयर और 2 मिनट्स तक तो आई क्या लिखोगे 300 मिली एंपयर हमेशा यूनिट्स का ध्यान रखेंगे 10 दिस वार मैंने 3 यूज करेंगे और बात इतनी है कि उनकी फॉर्मूला क्या होता है चार्ज डिवाइड़ बाइड़ टाइम और यह होता है कुल तो two into sixty second और यहाँ पर क्या है कुलम पर सेकंड एमपयर है ना यह कुलम पर सेकंड तो यह यूनिट क्या बन जाएगी कुलम सेकंड से से कंड हो जाएका कैंसल तो यह आएगा आपका आंसर समझ में आएगया आंसर भी अगर मैं आपको बदाओ तो आंसर है इसका अपने को क्या निकालते है number of electrons तो यह जो कितना आगे कि कितना charge flow हुआ और अगर वो आपसे पूछ रहा है number of electrons तो एक electron पे कितना charge होता है 1.6 वन electronic charge कितना होता है 1.6 into 10 raise to power minus 19 कुलम तो अगर एक electron पे इतना charge है तो इतना सारा charge कितने electron को मिला के हो जाएगा तो वहिया यहाँ पे आप electronic charge से divide कर दो तो overall आपका formula क्या बन गया अगर आपको number of electrons निकालने है and total number of electrons किसके को आजाएगा total charge divided by electronic charge यहनि कि I into T divided by electronic charge बास समझ में आगए क्या तो IT divided by E कितना आ जाएगा यह 300 इन्टू मैं simply कर चुच्छ वर simplify अचर ले लिख ले 300 इन्टू 120 इन्टू 10 raise to power minus 3 और यहाँ भी आएगा 1.6 इन्टू 10 raise to power minus 19 इसको solve करके आ रहा है अपर 2.25 2.25 इन्टू 10 raise to power 20 electrons पॉस करके कॉपी कर शाबाश मैं रब कर रहा हूं नेक्स्ट कोश्चन देखो आपके स्क्रीन पर आया नेक्स्ट कोश्चन देखो in an atom an electron revolves around the nucleus star mark लगाना इस सवाल पर सवाल पढ़ो जल्दी से in an atom an electron revolves around the nucleus in a orbit in a circular orbit at the rate of 10 raise to power 15 revolutions per second calculate the equivalent current बहुत शांदर सवाल पॉस करके पढ़ लो इसको दुबार एक लेक्ट्रॉन है कितने revolution कर रहा है time raise to power 15 revolutions कितने revolution कर रहा है time raise to power 15 revolutions कर रहा है per second यह लिखा है सवाल में कितने revolution कर रहा है 10 raise to power 15 revolutions per second calculate the equivalent current देखो बाई अब यह भी current की formation देता है अगर यह electron nucleus के चारो तरफ घूम रहा है तो किसी speed से घूम रहा हुगा जैसे कि माँ drift velocity current बनाती है क्या current बनाया था एन इए वी डी करंट ने क्या expression दिया था एन इए वी डी इसी तरह यहां पर electron अगर किसी speed से घूम आपने को speed नहीं मालूम अपने को speed नहीं मालूम बस उसने क्या कह दिया कि वह इतनी speed से भूम रहा है तो यहां पर यह भी current बनाएगा यह नहीं बनाएगा डैफिनेटली बनाएगा इस सवाल पर अच्छा सवाल है क्योंकि यह जिंदगी में भी फिर जाएगा जिस दिन हम magnetism पढ़ेंगे तो ध्यान से सुनो बाबा जब भी current की बात होती है तो क्या होता है total charge divided by time तो एक electron यहां पर एक सेकिंड में कितना चल जाएगा एक सेकिंड में कितना चल जाएगा वो बताएगा current बासन में आगे कैं मतलब एक सेकिंड में कितना चार यहां से फ्लो कर जाएगा वो क्या बताएगा current बताएगा अगर आप ध्यान से देखो हमारे पास एक formula भी था एन ई ए वी डी पिलहाल आप यहीं पर ध्यान दो देखो बाई यहां पर अगर मैं टी की जगट time period पुट कर दूँगा क्या पुट कर दूँगा time period तो एक electron यहां पर कहाएगा electronic charge और टी की जगट क्या जाएगा time period चार्ज divided by time period तो यह current बन जाएगा charge divided by time period इस टी की जगट आपको क्या पुट करना है time period तो अगर 10 रेस्ट पार 15 revolution पर सेकेंड घूम रहा है पर सेकेंड समझ में आया तो एक सेकेंड में वो कितने revolution काट रहा है 10 रेस्ट पार 15 तो time period यहां पर कैसे निकाल लोगे आप इतने revolution एक सेकेंड में तो एक revolution कितने सेकेंड में तो time period यहां से क्या आजाएगा time period यहां से आजाएगा one upon 10 रेस्ट पार 15 second जो उसने कहा कि चार्ज का फरवला क्या हो जाएगा अगर कोई चार्ज पार्टिकल करन्ट का फरवला जाएगा अगर कोई चार्ज पार्टिकल यहां पर ऐसे गुम रहा है कि टैंदे सेंवर 15 revolution में गुप्लीट कर लेता है तो मैं आपको यह समझाना चाहता हूं कि उस द युउक्रिश की चारदफ गूम रहा है तो डाफिनेटुली वो करंड तो बनाएगा डाफिनेटली वो करंड तो बनाएगा तो करंड़ यहांसे कितना यहां वन अपाउन 15 यानिकि 10 raise 1 upon 10 raise to power 15 10 raise to power 15 मतलब चला जाएगा कहीं यहाँ पर तो कितना करण बन जाएए 1.6 into 10 raise to power minus 4 ampere पास करके कॉपी करो शाबश कोई चार्ज अगर nucleus के चारो तरफ घूम रहा है किसी भी circle or orbit घूम रहा है note करके लिख लाएना एक point लिखवा रहा हूँ note करके लिख लो if q charge particle पास करके पहले इसको कोपी करो रब कर रहा हूँ note क्या है if q charge particle पास करके लिख लोगा है if q charge particle is rotating म 잡ेंक Fl की लूम आएनि हूआ है capital T time period then current will be equals to Q divided by capital T Q divided by capital T कि बास्माज में आगे क्या है और भी फॉर्म्स है करण्ट की अगर आपको frequency दे रखे हो frequency तो charge into frequency यह भी करण्ट देगा क्योंकि one upon time period क्या होता है frequency कुछ books में आपको यह ऐसा भी लिखा हो मिल सकता है frequency ऐसे लिखा होता है यह frequency का सिंबल है तो charge into frequency वो भी करण्ट यह फ्रिक्वेंसी अगर अंगुलर frequency दे दे क्या दे अंगुलर फ्रिक्वेंसी तो क्या लिख दो गया आप चार्ज डिवाइड चार्ज इंटू ओमेगा डिवाइड बाइड वाइड टू पाई ओमेगा कौन है अंगुलर frequency तो इतने सारी form में आप प्रकुलेट करना पढ़ सकता है अंगुलर फ्रिक्वेंसी तो ओमेगा क्या है अंगुलर फ्रिक्वेंसी करन का फ्रम्ला क्या हो गया है चार्ज इंटू ओमेगा डिवाइड़ेड बाई टू पाई पाउस करके कॉपी कर लो मैं आप कर रहा हूँ कि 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 नेक्स नेक्स कोश्चिन देखो आपकी स्क्रीन पर है दा नंबर दैंसिटी आफ एलेक्ट्रों इन कॉपर इस 8.5 इंटो 10 इस पार 28 पर मिटर क्यूब वाट इस इस ताम तेकन बाइड एलेक्ट्रों तो ड्रिफ्ट्रों वन एंड अफ वायर 2.2 मिटर लॉंग तो अनधर एंड एफ एरिया फ्रों सेक्शन अफ दी वायर इस तो इंटो 10 इस वर माइनस 6 मिटर स्क्वायर और इस कैरिंग अ करेंट अफ 6 एंपेर पॉस करके सवाल को अपने आप पढ़ो सॉल्व करने की कोशिश करो ठीक है कि यहां से सुनों उसने कंड़क्टर दिया है कंड़क्टर के अंदर नंबर ओफ लेक्ट्रॉंस पर इनिट वॉल्यूम दिये हैं ठीक है करण्ट दिया है ठीक है एरियों कुर्ण आपको उसने सारी चीज़े बता दी लेकिन टाइम पूझ लिया तो मुझे तो इतना पता है उसने आपको क्या क्या बता है नंबर ओफ लेक्ट्रॉंस परनेट वॉल्यूम बताया एरिया प्रोसेक्शन बताया लेंथ बताई और करण्ट बताई क्या आप इन सभी में कोई पर रिष्टा जानते हैं कोई ऐसा एक्स्प्रेशन हाँ घी एकस्प्रेशन तुमने देखा है और समझ में आया सर वीडी के टो गिवन नहीं एं स्मॉल एन गिवन है एलेक्ट्रोनिक चार्ज हमें पता है उलेक्ट्रोनिक चार्ज कितना होता है वंक्वाइंट इन्ट टै इसको लिख लो 8-10 वार अभ्याद हो जाएगा तो यहां से सबस्ता बप्रत क्या निकाल लोगेश कैसे member flat small n given है e electronic charge given है a given है vd जब आ जाएगी तो second step पे यह तो step 1 हो गया step 1 step 2 में आप क्या देखोगे कि vd length divided by time होता है हमने देखा था हिए अभी जब derivation किया था तो यहां से जब आपको time निकालना होगा तो length divided by vd कर दो समझ में नहीं आया length given है और vd हमने यहां से solve कर लिया समझ में आया गया vd आपने यहां से solve कर लिया सवाल हो गया pause करके copy कर लो solution भी मैं गरूँ गया pause करके copy कर लो शाबाश पाउस करके आपके लो मैं रब कर रहा हूं next question देखो आपकी screen पर आने वाला है next question देखो हमारे पास क्या है आपके screen पर देखो पड़ो क्या लिखा है the area of cross section length density of piece of metal of atomic weight 60 10 raised to power minus 6 meter square 1 meter and this respectively find the number of free electrons per unit volume if every atom contributes one free electron also find the drift velocity of electrons in the metal when a current of 16 ampere passes through it given Avogadro number 6 into 10 power 3 per mole चलो अब इस सवाल को करते हैं अगर मैं आप से कहूं उसने वैसे देई दिया सवाल में मुझे कुछ भी करने की जरूद नहीं है atomic weight दिया है क्या दिया है atomic weight दिया है उसने कितना 60 तो मैं इसको gram में लिख रहा हूँ gram में लिखने का मतलब यह होता है कि यह one mole atom का mass है कि atomic weight in gram का मतलब होता है किसी भी atom का मास अगर gram में लिखा atomic weight gram में लिखा है इसका मतलब यह molar mass लिखा है one mole atom का मास और समझ में आगे है तो ध्यान से सुनना मेरी बात अगर आप total mass calculate करने पर आजाओ वह कैसे calculate करोगे total mass area of cross section दिया है length दिया given है given है into density कर दो volume into density होगे क्या mass नहीं आ गया तो total mass आ गया अब यह density भी आपको किसमें दी भी है ध्यान से देखो density की unit क्या थी density की unit है केजी में तो सबसे पहले तो आप इसको gram में convert करोगे या kg में लिख लो कोई problem नहीं है या आप चाहो तो gram में लिख लो इसको density कितनी हो जाएगी density कितनी दे रखिए 5 into तो यहां से total mass आ गया अब अगर मैं number of moles निकालना चाहूं क्या निकालना चाहूं नमबर आफ मोल्स एक मोल एकम का महास यह लिखा तो number of moles कैसे निकलेंगे एक मोल का महास यह रहा total महास यह रहा बास समझ में आगी क्या तो कितना आ गया एरिया इंटू एल इंटू रो डिवाइड़ बाए 60 तो यह आएंगे number of moles लेकिन अब यह मोल्स है मैं चाहता हूं total number of atoms मैं calculate करना चाहता हूं total number of atoms तो density क्या यूज करनी है gram में यूज करनी है ठीक है भाई किसमें यूज करनी है gram में क्योंकि 60 भी ग्रैम में है तब जाके cancel होगा तो क्या बचेगा number of moles ठीक है तो यहाँ पर दियान से देखो number of moles आ गए number of moles number of atoms कैसे निकलेंगे number of moles को मैं अवे ग्याद्रोस नंबर से मल्टिप्लाइ कर दो यह निकी अवे ग्याद्रोस नंबर क्या बोल गाए सर टोटल नंबर ओफ एटम कैसे निकलेंगे number of moles को अवे ग्याद्रोस नंबर से मल्टिप्लाइ कर दो तो आपको टोटल नंबर ओफ एटम मिल जाएंगे मतलब यह मोल्स तो आ गया और एक मोल में कितने होता है अवे ग्याद्रोस नंबर तो इतने मोल्स में कितने होंगे दिस एंट्रोस नंबर तो नंबर ओफ एटम्स आ गये और यही है आपके number of electrons तो यह आए है टोटल नंबर ओफ टोटल है यह लेकिन उसने आपसे पूझा था number of electrons पर यूनिट वॉल्यूम तो वॉल्यूम से डिवाइड कर तो क्या दिक्कत आई ए एल इंट्व रो डिवाइड बैस सिक्टी इंट्व एवे गैत्रोस नंबर तीक है एरिया इंट्व एल से डिवाइड कर तो वॉल्यूम से वॉल्यूम से वॉल्यूम कैंसल तो यह आजाएगा रो इंट्व एवे गैत्रोस नंबर डिवाइड बैस सी तो यह क्या है नंबर ओफ एलेक्ट्रॉंस पर यूनिट वॉल्यूम दिख रहा है क्या शाबश और ड्रिफ्ट वेलॉसिटी के अगर वो बात करने लग जाए तो कुछ नहीं बावा उसने आपको करंट भी दे रखा है करंट दे रखा है आपके पास नंबर ओफ लेक्ट्रॉंस पर यूनिट वॉल्यूम आ चुका है तो आप करंट का फॉर्मला भी लगा सकते हो करंट का फॉर्मला क्या लगा सकते हो आपके पास सब ही कुछ तो है बच्चा क्या है निकाल लो आंसर मिल जाएगा पॉस करके करो मेरा अब कर रहा हूं क्यामीश यह रुडिया वयूर्म आप है कि अ नेक्स कोश्चन देखो यह NCRT का है इसको पॉस करके खुद करने की कोशिश करना देखो NCRT का सवाल है यह बहुत बेसिक जल्दी से देखो सब्सक्राइब आपर यह बहुत अबटेज विगा पर यह बहुत है पर यह बहुति अजिया प्रिप्ट इस पीड अबूच्छन एलेक्टोंस इन अप्रवयर क्रोंसेशन अप्राइब लिए 1 इंट 10 बिश्ड थीपर मिनस 7 minutes we're carrying a current of 1.5 ampere assuming that each copper atom contributes one conduction electron the density of copper is 9 into 10th power 3 kg per meter cube and its atomic mass is 63.5 atomic mass unit u atomic mass unit okay b part compare the drift speed obtained above with thermal speed of electrons carrying the current with thermally speed second speed of propagation of electric field along the conductor which causes the drift motion evagerness numbers not rick . bolzman constant so we have a question very basic question very basic question on both part look at the first part very simple viewpoint on capture of the night so what is the current part is what the current part is the electronic charge अपने को पता है एरिया प्रोसेक्शन भी बता रखा है देखो ध्यान से पॉस करके सवाल को पढ़ो और उसको खुद सॉल करने की कोशिश करो ठीक है तो सब कुछ बता रखा है करंट भी है अब देखो यह कैसे सॉल करेंगे जैसे अभी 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 सॉल किया कैसे यह टोटल नमबर उफ लेक्ट्रों कैसे आएगा सबसे पहले तो अपने को बता है कि वह यह अभी तो देखा रो डेंसिटी इन्टू अवेगैद्रो नमबर अवेगैद्रो नमबर डिवाइड बाइड बाइट अटॉमिक मास इन ग्रैम में होना चाहिए यह और डेंसिटी वी किसमें डिफाइन होईं से यह ग्राम पर मीटर क्यूब समझ में आया है आपको अभी अभी देखा हमने तो नमबर अफ लेक्ट्रॉन्स पर डॉल्यूम भी हम आसानी से निकाल सेते हैं एक और डेंसिटी यह भी गिवन है अवेगैद्रो नमबर भी गिवन है अटामिक मास भी गिवन है तो 63.5 बस आप इसको यहां ग्रैम कंसीड भी रखना समझ में आया है तो यह आएगा आपके पास स्मॉल अंग निकाल लिया तो ड्रिफ्ट वलासिटी क्या जाएगी वी डी करन्ट का फॉमला क्या होगा है करन्ट डिवाइड बाई एन ए ए समझ में आया करन्ट डिवाइड बाई एन ए ए तो यह आगर रिफ्ट वलासिटी के ओन्ट आने के बाद बी पार्ट को देखो बी पार्ट में क्या करवा रहे कंपैरीजन करवा रहे क्या करवा Jul क्या करवा रहे सर यह याद रख लें गया याद रख लो तो अच्छी बात वरना जैसे इससे पहले पार्ट में सॉल्व गया है उसको आप समझने कोशिश करो कि कैसे हम यहां तक पहुंचेते हैं सबसे पहले तो क्या भया लगो तोटल मास पेगre निकाल लो टोटल मास भाइन का मास in यह बहुत मौल कमास निकाल लो आका नंबर मोस निकाल लो एक के मास से ढिवाइड कर टोटल मास डिवाइडिट व्यक्त ऐसे मोछ फो आपको क्या जाएगा नंबर और ऑवमोल साने के बाद अभङ वॉल्यूम देखने लगो तो यहां आ जारते हैं डैंसिटी इंट इन्ट इवागेदरोस नमबर डिवाइड बाइड़ बाइट आमिक मास तो पॉस करकी जल्दी से कॉपी करो इन आ जाएगा और बीडिया जाएगा पॉस करकी जल्दी से कॉपी करो सॉल करनी कोशिश करना कि वन पॉइंट वन मीटर पर सेकंड वन पॉइंट वन इंट इन पार माइनस त्री मीटर पर सेकंड पॉस करकी कॉपी करो रब करता हूं में जल्दी से कि देखो थर्मल वेलोसिटी उसने आपको बोल्स बन कॉंस्टेंट भी दिया है सर मैं तो पहली बारी सुना है क्या भोड़ होथा मैंने का बहलों सुना हिए तो थर्मल वेलोसिटी व्ला है स्ट्री थभाइट टू के के कहांगा में टम्ट नब होगे आप कि क्या पूट करोगे रूम टैमपरिशार रूम टैमपरिश गितना होथा 27 डिग्री चल्सिएस और क्या कह सकते हो आप 273 plus 27 Kelvin 300 Kelvin हो गया क्या बोल्डबान कॉंस्टेंट की value आपको बता रखिए बोल्डबान कॉंस्टेंट की value आपको कोशन में 1.38 इंटो 10 स्वार माइनस 23 Joule पर Kelvin बात समझ भे आँगे कि ठीक है तो ये 3 by 2 KT put करके आपको VT मिल जाएए और इसको solve करके आ रहा है आपका VT आ रहा है 1.17 इंटो 10 स्वार 5 तो वो आपको compare करने के लिए कह रहा है किसको जो पहले VD आए थी तो पहली बार तो आपको compare करने के लिए कहा उसने बीटी के साथ एक तो ये ratio calculate करने है आपको और दूसरा उसने आपको calculate करने के लिए कहा कि जिस speed से तो आपको दोनों आंसन तो यह थे सारे सवाल तो आप NCRT के किसे भी बुक के इन फॉर्मले पे बेस जितने भी सवाल है वो सब कर सकते हैं ठीक है सारे कॉंसेट्स में आपको बता चुपा हूँ कुछ कुश्चन्स में हमने ट्राई कि हैं नेक्स्ट वीडियो में हमारी बात होने वाली है ओम्स लॉस रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है CBSC पॉइंट ओफ वीव से और Competition पॉइंट ओफ वीव से भी बहुत इंपॉर्टेंट है बात समझ भी आगे क्या है जल्दी से पाउस करके इसको कॉपी कर लो नेक्स्ट वीडियो में ओम्स लॉगे साथ मिलते हैं तब तक के लिए बो बॉई सी यू सून इंजोई